Hello friends, welcome to your very own channel Neha Sandhya. If you are new to our channel, please subscribe to our channel and press the bell icon to get the latest update of Bollywood. आराध्या ने अपनी शिकायत में कहा है कि जिस भी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन ने यह खबर उनके खिलाफ लिखी है, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए, क्योंकि वह एक माइनर है। इस मामले की पहली सुनवाई 20 अप्रैल को होनी है। बॉलीवुड इंडस्ट्री से नया अपडेट सामने आया है। कहा जा रहा है कि पिछले दिनों आराध्या बच्चन की लाइफ और हेल्थ को लेकर एक खबर वायरल हुई थी जो बाद में फेक बताई गई थी। 11 साल की आराध्या को लेकर जो ये खबर उड़ी, वह ऐश्वर्या और अभिषेक को पसंद नहीं आई। ऐसे में पेरेंट्स ने उस यूट्यूब टैबलॉइड के खिलाफ एक्शन लिया जिसने यह खबर फैलाई थी। कहा जा रहा है कि आराध्या ने इस मामले को लेकर हाई कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। अपनी रिपोर्ट में कहा है कि जिस भी मीडिया ऑर्गेनाइजेशन ने यह खबर उनके खिलाफ लिखी है, उसके खिलाफ कार्रवाई की जाए और रोका जाए, क्योंकि वह एक माइनर है। दिल्ली हाई कोर्ट में जस्टिस सी हरिशंकर की एकल जज पीठ 20 अप्रैल को आराध्या बच्चन की याचिका पर सुनवाई करेगी। हालांकि बच्चन परिवार की ओर से इस मामले पर अब तक कोई स्टेटमेंट जारी नहीं हुआ है, न ही किसी ने रिएक्ट किया है। बता दें कि आराध्या बच्चन अक्सर ही लाइमलाइट में रहती हैं। कुछ दिनों पहले यह मम्मी ऐश्वर्या राय बच्चन के साथ नीता और मुकेश अंबानी के कल्चरल सेंटर प्रोग्राम का हिस्सा बनी थी। यहाँ आराध्या का देसी अंदाज देखने को मिला था। पायजामी, कुर्ता और हल्के मेकअप के साथ आराध्या ने बालों को खुला रखा था। आराध्या 11 साल की है, पर मैच्योरिटी के मामले में काफी अच्छी लगती है। मां ऐश्वर्या भी आराध्या का काफी ध्यान रखती है। जब भी वह साथ में स्पॉट होती है तो एक दूसरे का हाथ पकड़े ही दोनों को देखा जाता है। Please do tell us in the comment section that how did you like the video. Thank you so much for watching.